हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1973 के एक प्रोविजन bail के बारे में। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि bail आखिर होता क्या है। bail का मतलब होता है किसी को भी जुडिशियल रिलीफ दिलाना कस्टडी से। कस्टडी मतलब पुलिस कस्टडी। और ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि bail लेना सबका एक अधिकार होता है। क्योंकि किसी को भी जुडिशियल कस्टडी में इसलिए रखा जाता है कि जो भी केस उसके ऊपर चल रहा है वो उसके ट्रायल पे समय समय पे आता रहे। मतलब कोर्ट ये चाहती है कि वो जो व्यक्ति जिसके ऊपर केस चल रहा है वो हमेशा समय पे उसके ट्रायल अटेंड करते रहे, इसलिए वो उस आदमी को जुडिशियल कस्टडी में रखती है। लेकिन अगर वो आदमी बिना जुडिशियल कस्टडी में रहे भी ट्रायल पे आ जाए तो वो bail ले सकता है। अगर वो इस बात को बात का आश्वासन दे दे कि हाँ मैं बिना कस्टडी में रहे भी ट्रायल पे आ जाऊँगा खुद से, तो कोर्ट उसे bail दे देगी। सबसे पहले हम देखते हैं code of criminal procedure chapter 33 provision as to bail and bond का Section436, जो कि कहता है in what cases bail to be taken. When any person other than a person accused of a non-bailable offence is arrested or detained without warrant by an officer in charge of a police station or appears or is brought before a court and is prepared at any time while in the custody of such officer or at any time stage of the proceeding before such court to give bail, such person shall be released on bail at any time when he want. Section ये कहता है कि जो व्यक्ति जो अक्यूज्ड है उसने अगर कोई ऐसा ऑफेंस किया है जो कि नॉन बेलेबल नहीं है, जो कि बेलेबल है, और उसके बाद उसे पुलिस ऑफिसर ने बिना किसी वारंट के अरेस्ट कर लिया है, तो वो bail के लिए अप्लाई कर सकता है। यहाँ एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि है that court shall release him on bail. यहाँ शेल लिखा है, यहाँ मे नहीं लिखा है। यहाँ कोर्ट का डिस्क्रिप्शन नहीं चलेगा कि वो चाहेगी तो उसको bail पे छोड़ेगी। ये मैंडेटरी प्रोविज़न है। अगर किसी व्यक्ति को किसी बेलेबल ऑफिस ऑफेंस के अंदर अरेस्ट किया गया है तो उसे रिलीज़ करना ही पड़ेगा bail पे। इस सेक्शन में यह भी दिया हुआ है कि अगर कोर्ट या पुलिस चाहे तो वो उस व्यक्ति को bail के अलावा बॉन्ड पे भी रिलीज़ कर सकती है बिना कोई सिक्योरिटीज़ रखे। जैसे कि इसके एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है कि अगर कोई व्यक्ति है जो कि एक हफ्ते तक bail के लिए अप्लाई नहीं करता है तो कोर्ट ये मानेगी कि वो इंटेंजेंट पर्सन है, मतलब वो गरीब व्यक्ति है और वो bail नहीं ले सकता है, तो वो केवल एक बॉन्ड भरकर बिना कोई सिक्योरिटीज़ लिए केवल एक बॉन्ड के बेस पे उस इंटेंजेंट व्यक्ति को bail दे सकती है।
अब हम इस सेक्शन सेक्शन से रिलेटेड कुछ केस देख लेते हैं, जिसमें सबसे पहला केस है Sandeep Jain versus N C T Delhi का। ये ईयर 2000 का केस है। इस केस में क्या होता है, एक एक्यूज रहता है जो bail के लिए अप्लाई करता है, बट कोर्ट ये जानते हुए कि bail लेना उसका अधिकार है, वो लेकिन वो नहीं चाहती कि वो आदमी bail ले, तो वो उस bail के बदले सिक्योरिटीज़ के लिए कहती है कि आप दो लाख रुपए जमा कर दीजिए तभी हम आपको bail देंगे। तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि बहुत ही ज़्यादा हार्श और इम्प्रॉपर ऑर्डर है कि अगर आप ये जानते हुए कि उस bail लेना सामने वाले का अधिकार है तो भी आप उसके ऊपर इतना बड़ा सिक्योरिटी लगाते हैं, तो ये एक इम्प्रॉपर ऑर्डर होगा, ये सही बात नहीं होगी। यहीं पर एक केस और है, Dhruv K Jaiswal versus state of Bihar, year 1999। इस केस में क्या होता है कि जो पटना हाई कोर्ट रहती है वो एक bail एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर देती है बिना किसी बेसिस पे। तो सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि अगर किसी भी कोर्ट को कोई bail एप्लीकेशन रिजेक्ट करनी हो तो वो कोई रीज़न देना, उसको कोई रीज़न देना पड़ेगा कि कोई भी कोर्ट बिना किसी रीज़न के कोई bail एप्लीकेशन रिजेक्ट नहीं कर सकती। और यहाँ एक पॉइंट और है कि मान लीजिए Section436 sub section 1 के अंडर कोर्ट आपको bail नहीं देता है, तो आप इसके लिए अपील कर सकते हैं हाई कोर्ट या सेशन कोर्ट में, जिसका प्रोविज़न Section439 में दिया है कि मान लीजिए अगर किसी कोर्ट ने आपको bail नहीं दिया तो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के पास ही पावर है कि वो आपको bail दे सकती है। और ये हमारा Section436 पूरा हो गया। Thank you.